Tiger का मैसेज नाम से इस फिल्म का टीजर रिलीज किया गया, जहां पर Tiger हमें बताता है कि वो पिछले 20 सालों से देश के लिए काम कर रहा है और अचानक से उसे गद्दार बताया जा रहा है। और ऐसा कर कौन रहा है? आतिश, जो कि इस फिल्म का विलन होने वाला है, जो कि अपने डायलॉग से कह रहा है कि Salman ने उससे उसकी फैमिली छीनी है।
ये
सॉरी सॉरी Tiger ने उससे उसकी फैमिली छीनी है और इसलिए वो इस बार Tiger से उसका सब कुछ छीनने के लिए आया है। ये वाला विलन बहुत मैनिपुलेटिंग होने वाला है, क्योंकि Tiger को physically at a time mentally बहुत मैनिपुलेट करेगा। ट्रेलर में हमें आगे और दिखाया जाता है कि Tiger को दो चॉइसेस दी गई है, जहां पर एक तरफ उसका देश है और दूसरी तरफ उसकी फैमिली। अभी किसे चूज़ करेगा Tiger? ये वाली मूवमेंट Tiger के लिए बहुत क्रुशियल होने वाली है और मेरे ख्याल से इसी टाइम पर हमें फिल्म में पठान का कैमियो देखने को मिल सकता है, क्योंकि पठान फिल्म में Tiger पठान से कहता है कि मैं एक मिशन पर जा रहा हूँ जहाँ पर मुझे तुम्हारी ज़रूरत पड़ सकती है। और इस फिल्म के ट्रेलर में भी Tiger किसी को तो फ़ोन कर रहा है, जहाँ पर वो उससे कहता है कि मुझे तुम्हारी इस बार ज़रूरत है, काम से नहीं है, पर्सनल है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये वाला कॉल पठान को हो सकता है और इसीलिए इस फिल्म में हमें पठान का कैमियो देखने को मिल सकता है, जो कि होना भी चाहिए क्योंकि दिल से अच्छा लगता है भाई। खैर, ट्रेलर और टीजर में हमें बड़े बड़े शब्दों में ये बात बताई जा रही है कि following the events of Tiger Zinda Hai, War and Pathaan. मुझे ऐसा लगता है कि YRF वाले हमें इस फिल्म में वॉर और पठान के आफ्टर इफेक्ट्स दिखा सकते हैं, जिससे इन तीनों ही फिल्मों की डायरेक्ट कनेक्शन हमें देखने को मिल सकती है। इस फिल्म का बजट 300 करोड़ बताया जा रहा है, जो कि यशराज फिल्म स्टूडियोज़ का आज तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। और ऊपर से इस फिल्म में एक सुपरस्टार भी है, जो कि है खुद Salman खान, जिनके ऑपोजिट भी है Emraan हाशमी। तो ये डुओ तो हमें बिल्कुल भी निराश नहीं करने वाला। हाँ तो गाइज, यही वो चीज़ें थी जो कि मुझे ये फिल्म थिएटर्स में देखने के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइट कर रही है। और अभी आप लोग मुझे कमेंट्स में बताइए कि आप लोगों को ये फिल्म देखने के लिए सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ एक्साइट कर रही है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and thanks for watching. रुको रुको, जाने से पहले एक बात सुनकर जाओ।
जिनके घर शीशे के होते हैं ना, वो बेसमेंट में कपड़े बदलते हैं।